भाषा अधिगम, अधिगम का मतलब होता है लर्निंग। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसे? लैंग्वेज लर्निंग बोला जाएगा इंग्लिश में इसे, लर्निंग बोला जाएगा। तो भाषा अधिगम क्या होता है? देखिए, अधिगम का मतलब होता है सीखना। सबसे पहले आपको इसका अर्थ जानना होगा। लर्निंग का मतलब क्या होता है? आप कोई चीज़ सीख रहे हो। अब सीखते कैसे हैं हम कोई चीज़? या तो उसके लिए हमें कोई ना कोई रूल्स पढ़ने पड़ेंगे, या फिर बुक्स वगैरह से सीखेंगे, या टीचर हमें सिखाएगा। सीखने में हमें किसी ना किसी की ज़रूरत पड़ती है। आप खुद से ही कोई चीज़ नहीं सीख पाओगे, आपको कोई टीचर की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब कोई तो माध्यम चाहिए जहाँ से आप सीख सको। तो सीखना हम उस अनुभव को कहते हैं जिसके द्वारा हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है तथा हमारे व्यवहार को नई दिशा मिलती है। देखिए, जब आप कोई चीज़ सीख जाते हो तो आपका थोड़ा व्यवहार, ये नहीं कि बिहेवियर ही चेंज कर दोगे। जैसे मान लीजिए मैथ का कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, मान लीजिए वो चैप्टर आपको पूरे अच्छे से समझ में आ गया, आपने वो सीख लिया कैसे करना है, तो खुशी मिल जाती है थोड़ी सी हमें अंदर से। चाहे वो हिंदी का कोई चैप्टर हो, अगर आपने वो चीज़ सीख ली तो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। कोई भाषा आपने सीख ली तो उसमें भी खुशी मिलती है। यानी थोड़ा सा हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है और हमारे व्यवहार को नई दिशा मिलती है कि हमने एक चीज़ सीखी है, हम दूसरी चीज़ भी सीख सकते हैं, कॉन्फिडेंस आ जाता है हम में। तो अधिगम का मतलब सीखना होता है। सेकेंड पॉइंट देखिए क्या है, भाषा अधिगम के लिए विशेष तैयारियों की ज़रूरत पड़ती है। ज़्यादा से ज़्यादा किस पे जोर दिया जाता है? सीखने पे जोर दिया जाता है। विशेष तैयारियों से मतलब देखिए वही है कि सीखने के लिए आपको कोई ना कोई हेल्प चाहिए ज़रूर। बिना किसी की हेल्प के माध्यम से आप नहीं सीख पाओगे, इसलिए किसी ना किसी की हेल्प चाहिए होती है। अब ये हेल्प बुक्स की भी हो सकती है, टीचर की भी हो सकती है, आपके पेरेंट्स की भी हो सकती है, किसी की भी हो सकती है। तो आपको थोड़ी सी विशेष तैयारियों की ज़रूरत पड़ती है और इस पे सीखने पर जोर दिया जाता है कि लर्न करने पे ज़्यादा से ज़्यादा जोर दिया जाता है। अगला पॉइंट देखिए क्या है, अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती है। तो ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि अधिगम प्रक्रिया है जीवन पर्यंत, एक ऑप्शन होगा, या दूसरा ऑप्शन होगा कि अ, समाप्त हो जाती है या किसी विशेष एज पर आके समाप्त हो जाती है, ऐसे आपको ऑप्शन मिलेंगे। तो ध्यान रखना, जो अधिगम प्रक्रिया होती है वो जीवन पर्यंत चलती है, यानी जब से आप पैदा हुए हो जब तक आप मरोगे तब तक ये प्रक्रिया चलती रहेगी। देखिए, हम जीवन में कुछ ना कुछ हमेशा सीखते रहते हैं। ये कोई बात नहीं कि भाई आपने ट्वेंटी फोर एज, एज के बाद पढ़ाई छोड़ दी, आपकी जॉब लग गई, फिर कुछ नहीं सीखोगे। जॉब में भी तो आप कुछ ना कुछ सीखोगे वहाँ से भी। तो जीवन पर्यंत आप अपनी हर एक एज पे, हर एक एज की स्टेज पे कुछ ना कुछ सीखते रहते हो, इसलिए ये प्रक्रिया जो है वो जीवन पर्यंत चलती रहती है। और इसके द्वारा हम क्या अर्जित करते रहते हैं? ज्ञान अर्जित करते हैं। तो लर्निंग समझ में आ गया, अधिगम क्या होता है। अधिगम ऐसी प्रोसेस होता है जिसमें सीखने पे जोर दिया जाता है, आपको थोड़ी सी तैयारियों की ज़रूरत पड़ती है, विशेष आपको इस पे ध्यान देना चाहिए पड़ता है और ये जीवन पर्यंत चलती रहती है। तो नॉर्मल आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है।